ख़बरें लेकर हाजिर हूँ, मैं असोग कुमार अंज, तो आईए चलते हैं ख़बरों की ओर सिस्टम से पणा पत्र कादू खोड़ दीजे रास्ता खोड़ दीजे बस खोड़ दीजे बेलकम बैक अंज न्यूज मीडिया में आपका स्वागत है आप देख रहे हैं अंज न्यूज मीडिया का हथोड़ा मार गलोबल सूप गलोबल सूप में परस्तूत है चिन्टु भाईया सफर नामा जहानाबाद से लोगसभा चुनाब के सुपर एमपी फेस हैं चितरंजन कुमार चिन्टु भाईया जिन्होंने अपनी राजनीती कैरियर को बनाने के लिए जहानाबाद लोगसभा को चुने हैं और वे एंडिये से भाभी लोगसभा का परतियासी हैं ऐसी उमीद की जा रही है कि चिन्टु भाईया जीत की ओर बढ़ेंगे और उनका नारा है अबकी जहाना जीतना है नहीं चलेगा कोई बहाना जीतना है जहाना ये चिन्टु भाईया का सलोगन है जाहिर हो चितरंजन कुमार चिन्टु भाईया साथ गाड़ी के काफले के साथ अपने राजनीती कैरियर को बनाने के लिए जहानावाद में आयोजीत काज करम में सामिल होने के लिए गए और बड़ी संक्या में कार्ज करता उनके साथ और उनके समर्थक उनके साथ थे तो इस तरह से पूरी मजभूती के साथ जहानाबाद लोकसभा में उनकी इंट्री हो गई है वे इंडिये के लीडर के रूप में हैं और वे युवा नेता हैं युवा अससवी नेता करमठ नेता और अपने आप को करमठ तादो सीध किये हैं वो बहुत बड़ी उपलब्धी बनी है जहर हो युवा नेता चितरंजन कुमार चिंटू भईया पिछले चुनाब में वजीर गंज बिधान सभा से लड़े थे और पूरी मजभूती के साथ चुनाब लड़े थे जिसके अच्छे परिनाम मिले थे और उसी परिनाम का नतीजा है कि अब वे जहानावाद लोगसभा से चुनाब लड़ेंगे तो इस तरह से इंडिये के युवा नेता चितरंजन कुमार चिंटू भईया कमर कस लिये हैं लंगोटा कस के वे जहानावाद लोगसभा च्छेतर में पूरी तरह से सक्रिये हैं यही बज़य है कि उनके साथ बड़ी संक्या में समर्थक उनके साथ गारियों के काफले के साथ जहानावाद पहुँचा जिससे जहानावाद में उनकी सुर्खियां फैल गई और वह सुर्खियां बड़े दिगजनिताओं तक पहुँची जो उमीद है सकारात्मकपई नाम लेकर आएगा और चुनाव में देखने को मिलेगा ऐसा कहा जा रहा है कि जहानावाद होट सीट है ही और उस होट सीट का सुपर एमपी फेस हैं चितरंजन कुमार चिन्टु भाईया जो एन्डिये का युवा नेता है और ये चांस उनके जोली में आने वाली है ऐसी पूरी संभावना बनी हुई है संगर्थ से जीत तक चिन्टु भाईया का परियास जारी है वे लंगोटा कस के लोगसभा जहानावाद के छेतर में उतरे हैं और वे पूरी मजबूती के साथ 36 जहानावाद लोगसभा में अपने सीना को चोड़ा करके उतरे हैं ताकि जहानावाद को जीतना है और जीत कर जहानावाद का चहु मुखी विकास करना उनका सपना है क्योंकि बहुत तो दिनों से बहुत वर्सों से जहानावाद उपेच्छित रहा है जितना डेवलप्मेंट जहानावाद का होना चाहिए वो धरातर पर नहीं उतर सका है यही बज़ा है कि सवार चितरंजन कुमार चिंटु भाईया इंडिये से टिकट लेकर जहानावाद के चहु मुखी विकास करने के लिए छेतर में उतरेंगे जब जहानावाद में चितरंजन कुमार चिंटु भाईया का साथ गारियों का काफला जब पहुचा तो जहानावाद अपने आप में इंडिये के युवा नेता चितरंजन कुमार चिंटु भाईया के काफले को देकर दिगज नेता भी घबडा गए और वे धाकड जो नेता हैं उन्हें डिफेट दिये हैं कि हम चुनावी मैदान में पूरी मजबूती के साथ सकिरिये हैं और वह सकिरियता बिल्कुल सफलता की ओर होगी ऐसी उम्मीद की जा रही है इंडिये के मजबूत और जुझारू युवा नेता हैं चितरंजन कुमार चिंटु भाईया यही वज़ा है कि वे राजनीती में पूरी मजबूती के साथ सकिरिये हैं जिसकी चर्चा बड़े बड़े दिगजनेताओं में जारी है तो चुनावी तैयारी पूरी तरह से कर चुके हैं और उनका बढ़ता हुआ कदम जहानाबाद की ओर निकल चुका है और उनका सफर नामा इस तरह से चला कि लोग उन्हें यगह यगह रोक कर उनका स्वागत किये और उनकी जो सफल मिसन है उस मिसन पर कारगर मुहर भी लगाए लोग लोगों ने कहा इस तरह के युवा नेता का ही यहां दरकार है तो कि जहानाबाद बरसों से उपेच्छित है और इस उपेच्छित जहानाबाद को बहुत बड़ी उमीद जगी है चितरंजन कुमार चिंटु भैया से कि डेवलप्मेंट को वो जहानाबाद में उतारेंगे और जहानाबाद को बिलकुल चका चक बना देंगे ऐसी उमीद की जा रही है जब उन्हें की बड़ी संखियां वाली काफला जब जहानाबाद पहुंचा तो लोगों ने उनका जम कर अभिनंदन किया स्वागत किया और उन्हें अपना समर्थन भी दिया कि आपका जहानाबाद लोग सभाचेतर में आपका स्वागत है युवानेता का 13 जहानाबाद में उस तरह के युवानेता लोगों के बीच में हाजिर हो गए हैं दस्तक दिये हैं बस अब इंतजार है इंडिये से टिकट लेकर चुनावी मैदान में पूरी मजबूती के साथ उतर जाने का तो चुनावी मैदान भी पूरी तरह से तैयार नजर आ रहा है जो की बदलाब चाह रहा है और उस बदलाब को सकारातमक रूप देने के लिए इंडिये के युवानेता चितरंजन कुमार चिंटु भाईया पूरी तरह से तैयार हैं जब उनकी काफला जहनाबाद के गाउं गलियों शहरों में पहुँची तो वहां के लोग उन्हें गर्म जोसी से स्वागत करते हुए अपना एक एक वोट देने का समर्थन दिया जिससे चितरंजन कुमार चिंटु भाईया का सीना बिलकुल खील गया और वो गुलाब की तरह खिलने के लिए तैयार है और वो गुलाब के तरह खिलेगा ही तो फिर कमल के तरह वो खिलने के लिए पूरी तरह से तैयार दीख रहा है तो ऐसी उमीद की जा रही है कि जब इंडिये से चितरंजन कुमार किंटु भाईया जहानाबाद से उतरेंगे तो विजे पी का इंडिये का कमल फूल को और मजबूती मिलेगी और कमल फूल बिलकुल खिल कर निखर जाएगा जिससे जीत की सफलता निकलेगी और भारी बहुमत से उनकी विजय होगी ऐसी जहानाबाद से उमीद निकल कर आ रही है हर लोग कह रहे हैं कि इस तरह के युवा नेटा का यहां जो उमीद की जा रही थी उस उमीद पर वो खरे उतरेंगे जहानाबाद का किसमत बदलने के लिए चितरंजन कुमार किंटु भाईया पूरी तरह से तैयार है और बड़ी काफला उनके साथ है उनके समर्थक उनके साथ है और जहानाबाद से एक एक वोट वो लेकर इतनी लंबी लकीर खीचेंगे कि वो जीत की ओर सकारात्मक रूप लेकर विजई होंगे बस ये उमीद है और इसी उमीद पर चितरंजन कुमार किंटु भाईया डटे हुए हैं अडीग हैं चर्चा ऐसी है कि बड़े बड़े दिगज निताओं का उन्हें आशिरवाद मिल चुका है समर्थन मिल चुका है जिससे जहानाबाद लोकसभा सीट को जीतने में बिलकुल आसानी होगी और कमल फूल को मजबूती के साथ खिलाने के लिए युवा नेता इंडिये के नेता चितरंजन कुमार भी पूरी तरह से कमर कसकर जहानाबाद लोकसभा चुनावी मैदान में उतर गए हैं और वो जन जन में जाकर अपनी बात को रख रहे हैं लोगों से मिल रहे हैं तो ऐसे हैं युवा नेता चितरंजन कुमार चिन्टु भाईया जो की जहानाबाद का सूपर MP फेश हैं तो अभी आप देख रहे हैं चिन्टु भाईया का सफर नामा कि वो किस तरह से अपने राजनीतिक कैरियर को जहानाबाद के सीट पर उतारने के लिए तैयार हैं कोई नहीं चलेगा बहाना बिलकुल इस कड़ी पर वो आगे बढ़ रहे हैं और एक एक कड़ी को जोड़ते हुए वो जहानाबाद सीट की जीत की योवर बढ़ रहे हैं बदलते दोर में युवा चेहरा का मांग है और वो हमांग को पूरा करने जा रहे हैं इंडिये के युवा नेता चितरंजन कुमार चिंटु भैया यही बज़ा है कि धीरे धीरे उनका हाथ मजबूत हो रहा होता जा रहा है अब धीरे धीरे चितरंजन कुमार चिंटु भैया का हाथ जहानाबाद में मजबूत होता जा रहा है जीसे उनकी कदम और भी मजबूती के साथ आगे बढ़ रहा है जो सपने वो बूने है वो सपने अब खिलने को जग बना लिया है तो अभी आप देख रहे हैं चितरंजन कुमार चिंटु भैया का चिंटु भैया सफर नामा तो अभी आप देख रहे हैं चिंटु भाईया सफर नामा जब इनकी काफिला जहानाबाद के चुनावी छेतर में पहुँचा तो धाकर नेताओं का कलेजा डोल गया काप गया एक युवा जहानाबाद को बदलने के लिए इतना बड़ा संकल्प लेकर जहानाबाद के इलाके में लोगों का समर्थन हासिल कर रहा है जो बहुत बड़ी उपलब्धी लेकर सामने आएगा और वह उपलब्धी होगी इंडिये के लिए भी जिससे की इंडिये मजबूत जीट कर यहीं बहुत बड़ी उमीद के साथ चित्रंजन कुमार चिंटु भाईया अपने लक्ष की ओर आगे बढ़ रहे हैं तो अभी आप देख रहे हैं सफर नामा चिंटु भाईया तो अभी आप देख रहे हैं चिन्टु भाईया सफर नामा अंजन न्यूज मीडिया को आप सबस्क्राइब करें और अधिक से अधिक इसे अपना प्यार दें